नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए विंटर का बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट लेकर, और इसमें खुशबू भी बहुत शानदार होता है दोस्तों, और इसका नाम है CINERARIA. और ये विंटर में बहुत एकदम गुच्छे में भर भर के फ्लावरिंग करता है, लेकिन अब जो टेम्परेचर हाई होना शुरू हो गया है तो ये अपना फ्लावरिंग धीरे धीरे इसका होता जा रहा है, मतलब ख़त्म होते जा रहा है। और इसी तरह मेरा सारा देखिए कुछ खिल रहा है, कुछ इस तरह सूख रहे हैं। तो मैं इसको बीज बनने के लिए छोड़ दी हूँ कि पूरा सीड मेरा बन जाए तभी मैं इसको कट करूँगी। जनरली लोग इसको कट करके हटा देते हैं, लेकिन मुझे सीड चाहिए दोस्तों, इसीलिए मैं इस पे ही सूखने दी हूँ अपने सारे फ्लावर्स को। तो आज मैं इसी पे बात करूंगी दोस्तों कि CINERARIA के प्लांट से किस तरह आप बीज कलेक्ट करके अगले सीजन के लिए संभाल के रख सकते हैं और फिर से नया प्लांट आप इजी वे में ग्रो कर सकते हैं बिना नर्सरी में पैसा खर्च किए हुए। इजी वे में एकदम आराम से हो जाता है दोस्तों। तो आज की वीडियो मैं आपके लिए इसी बात पे लेके आई हूँ कि CINERARIA के प्लांट से किस तरह आप सीड का कलेक्शन करें। लेकिन इससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन होती है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और इसकी कलर की बात करें दोस्तों तो ये बहुत सारे कलर में मिलता है, रेड में, पिंक में, वाइट में, पर्पल में, डार्क पर्पल में, इस तरह बहुत सारे कलर्स में मिलता है। तो आप विंटर में इसको ऐड करके अपने गार्डन की खूबसूरती बढ़ा सकते हैं। तो चलिए बात कर लेते हैं इसकी सीड के बारे में। आप देख रहे हैं इस तरह ये जो है एकदम फर की तरह इस तरह पूरा खुल गया है, मतलब ये फ्लावर होके पूरा ये निकल गया इसका पेटल। अब जो बचा है दोस्तों ये इसमें सीड है इस तरह। तो अब बहुत ही इसका स्मॉल सीड होता है फ्रेंड्स, तो इसको मैं पूरा इस तरह एक एक करके नहीं निकालूंगी, इस तरह पूरे ही इस तरह ऐसे उठा लेना है आपको। बहुत ही एकदम टाइनी सीड होता है। मैं लास्ट में पूरा डिस्प्ले करूंगी, जो भी है मैं इसको कलेक्ट कर ले रही हूँ। फ्रेंड्स मैंने सारे सीड्स को कलेक्ट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, मैंने सीड को अलग कर लिया है फ्लावर पेटल से, और आप देख पा रहे हैं जो ब्लैक कलर का दिख रहा है आपको वही ओरिजिनल सीड्स है। बाकी जो आप देख पा रहे हैं वो उसमें पेटल का डस्ट भी मिला हुआ है। आपको भी इसी तरह कलेक्ट कर लेना है और रखने से पहले एक बार इसमें फंगिसाइड, जो साफ फंगिसाइड होता है दोस्तों, इसमें ज़रूर रब कर लीजिएगा, तभी इसको स्टोर कीजिएगा। और इसका नेम डालना बिल्कुल मत भूलिएगा, नाम लिख लीजिएगा इस तरह वाइट पेपर पे, ताकि आपको पता चल सके किस फ्लावर का है और किस कलर का है, क्योंकि इसका सीड काफ़ी स्मॉल होता है तो इसलिए इसको निकालने में भी जल्दीबाजी नहीं कीजिएगा, आराम से निकालिएगा, वरना हवा में ये उड़ के ख़त्म हो जाएगा आपका। तो इस तरह आप स्टोर करिए और अगले सीजन में भर भर के अपने गार्डन में CINERARIA का प्लांट को ग्रो कीजिए और बहुत अच्छा एकदम गुच्छे में फ्लावरिंग करता है दोस्तों।
तो आज के लिए इतनी ही जानकारी थी। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक हमारा वीडियो आप यूँ ही देखते रहिए और पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वे भी अपने गार्डन में इस खूबसूरत और खुशबूदार CINERARIA प्लांट को
लगा सके और अपने घरों को सुंदर बना सके। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं। नमस्कार।